हल्क सही में आ गया है, साइज, साइज उसका जम्बो साइज है, कलर की अगर बात करे ना, तो थोड़ा देर में आप लोगों को दिख जाएगा, ला जबाब कलर दे, फुल बॉडी, और अगर एग्रेशन की बात करे, हल्क है, तो एग्रेशन तो रहे गाई, एग्रेसिव है और वो कहता है ना, के एक देश में एक राजा होता है, तो वो रहेगा भी अकेला, सिंगल, कौन है ये हल्क, सस्पेंस ज़्यादा और क्रियेट नहीं करेंगे, वीडियो को आगे देखेंगे बॉक्स खुल चुकाया, पैकेट खुलने वाला है, और रिविल होने वाला है सस्पेंस, के कैसा है ये हल्क, चलिए देखते हैं दोस्तो, कुछ-कुछ दोस्तो को शायद पता चल गया है, कि क्या है पैकेट के अंदर, और जिनको नहीं अभी तक पता चला है, चलिए पैके अफ्टर लॉंग टाइम बैक, इस टाइप का इस कॉलिटी का फ्लाड़न मिला है दोस्तो, पहले साइज की थोड़ा बात कर लें, 10 से 11 इंच का साइज है देखिए, जैसा साइज, वैसा हैट और कलर भी वैसा, पूरा बॉड़ी, फूल बॉड़ी में दोस्तो मार्किंग ह लेके एकदम टिल तक, दोस्तो आगे और भी इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन इस से पहले अभी हम लोग थोड़ा साइजिंग प्रोसिडियोर जो होता है, टैंक में एट करने से पहले, वो हम लोग कर लेते हैं, फिर इसको हम लोग में टैंक में एट करेंगे, जो हम ने चार-पास दिन से साइकल करके रख दिया था, तो उसमें एट करेंगे, जस्ट एक ही पीस आया है, और एक ही पीस ही एविलेवल है, लेकिन मुझे पता नहीं कि कितना देर तक ये एविलेवल रहेगा, क्योंकि इस तरीके का कॉलिटी, इस तरीके का वाराइटी हर बार नहीं मिलता, और सबसे बड़ा बात है, जैसा साइज वैसा है, तो दोस्तो अगर आप चाते है, ये हल्क आपके घर में रहे, तो जल्दी से इस नंबर पे कम्मिनिकेट की दिये, जंबो साइज है, जंब कर सकता है, इसके लिए कोई रिक्स नहीं, हाथ से नहीं, नेट से लेके आराम से इसको में टैंक में एट करेंगे, ये देखिए, ये चला गया में टैंक में, दोस्तो अभी ये जर्नी में आया है ना, थोड़ा स्ट्रेस में है, फिर भी आप हेड इसका देख रहे है, और बॉड़ी का कलर, ये जैसा सेट होते जाएगा ना, थोड़ा सा य ये एट्मोस्फियर के साथ, एंवाइरोमेंट के साथ ये जैसा खुद को एड़्जस करना शुरू करेगा, धीरे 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 ये और फिट हो जागा, अगर ये स्ट्रेस हिल, मेडिसिन, कोई भी फिश जब आता है, थोड़ा स्ट्रेस में रहता है, तो उसको हम लोग थो जल्दी रिकॉवर कर जाए, और उसका जो ओर्जिनल कलर है, क्वालिटी है, वो निकर के सामने आए, तो दोस्तों ये जो फ्लोर होन है, इसका साइज बता दिया, मैगमा क्वालिटी का है, और आपके सामने बाकी डीटेलिंग है, ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं, जो चाहते ह कि जादा बरा एकूरियम नहीं, धाई से तीन फिट का एक एकूरियम हो, और उसमें ऐसा कोई फिश हो, जो देखने में बहुत बढ़िया लगे, लेकिन लो मेंटेनेंस हो, तो मैं यहाँ पर यही बोलूँगा, कि आपका जो सर्च है, वो यहाँ पर खतम होता है, क्योंकि ये हल्क शायद आपके लिए ही है, लेकिन लिटेट पीज इसके लिए जादा देर मत किजिएगा, अभी इसको टैंक में छोड़ दिया, तो अभी इसको थोड़ा रिलाक्स होने देते हैं, थोड़ा स्ट्रेस फ्री होने देते, जितना जल्दी इस्ट्रेस फ्री हो अभी उसके बाद इसका फीडिंग चालूगा तो फिलाल इसको टैंक में छोड़ देते हैं और लाइट को आफ कर देते हैं कि अब जो one and only questions आ रहा है आप लोगों के मन में कि इसका प्राइस क्या होगा 35,000 अहां 30,000 वो भी नहीं 25,000 तो होगा यह ऐसा वाराइटी का वो भी नहीं तब 20,000 पक का रहेगा क्योंकि कभी कभार हम लोग चार-पांच इंच का फ्लाराण का देखते हैं 12,000-15,000 बढ़िया क्वालिटी का दाम हो जाता है तो यह तो एकदम जंबो साइस है उतना भी नहीं तब क्या 15,000 वो भी नहीं बेस्ट प्राइस क्या है इसके लिए अभी कॉल कीजिए